नमस्ते एवरीवन एंड welcome back. देखो भैया, हमें आज एक पार्किंग लॉट में क्या दिखी है, 2024 Hyundai Creta facelift, और ये है इसका BASE MODEL. यहाँ पे देखो जो इंडिकेटर्स जो है वो है आपके फेंडर पर और व्हील कैप है। तो ये है इसका BASE MODEL. देखो ये कोई चाबी नहीं है, मैं कोई शोरूम में नहीं हूँ, ये जस्ट मुझे मिल गया, दिख गया तो आपसे मैं शेयर कर दे रहा हूँ। क्विकली एक Walkaround करते हैं, चाबी वाबी कुछ नहीं है। तो इंटीरियर्स में क्या है मैं नहीं, शायद नहीं दिखा पाऊँ, बट एक क्विक Walkaround करेंगे और आपको बताते हैं। तो चैनल में बने रहो और वीडियो को जरूर से लाइक कर देना गाइज। Let's get go. तो बिल्कुल वीडियो को हम शॉर्ट रखने वाले हैं और आपको क्विक एक Walkaround देते हैं, बताते हैं इसके एक्सटीरियर में आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो। आपके सामने ही गाड़ी है गाइस, लाइट के लिए थोड़ी सी सॉरी because ये पार्किंग लॉट में। चलो हेडलाइट, डीआरएल्स आपको दिखते हैं जो कनेक्टेड नहीं है क्योंकि ये BASE MODEL है। टर्न इंडिकेटर्स जो है आपको यहाँ पे हेलोजन में देखने को मिल जाते हैं। हेडलाइट की बात करें तो यहाँ पे प्रोजेक्टर में हमें हेडलाइट देखने को मिलती है और फॉग लैम्प भी हेलोजन में ही देखने को मिल जाता है। वंस अगेन गाइस, मैं आपको बता दूं कि ये मैं और मेरे दोस्त, thank you so much ArkaChoudhury, जिन्होंने ये वीडियो निकाली है, उनके चैनल पे भी आप जाओगे तो आपको दिख जाएगा, स्क्रीन पे भी शायद वही दिख रहा है। और अगर इसकी देखो यहाँ से अगर आप इसकी स्टांस देखो तो रोड प्रेजेंस तो इसकी निखर के आने वाली भैया, स्पेशली बोनट पे जो कट्स जो मैं देख पा रहा हूँ माइंड ब्लोइंग। सामने आपको Hyundai की ये सैटिन क्रोम में लोगो मिल जा रही है, कोई एडास नहीं, बट फ्रंट ग्रिल जो है वो मस्त लग रहा है। साइड में देखते हैं चक्के पर अगर नजर डालें तो इसकी व्हील मोस्ट प्रॉब्ली हमें 16 इंच की जो है वो देखने को मिल जा रही है, बट अगेन नो अलॉयज। सामने डिस्क ब्रेक जरूर है और ये टर्न इंडिकेटर। यहाँ पर अगर आप ध्यान दें कि O R V M, sorry, जो रेन O R V M जो है वो बॉडी कलर्ड है, बट कोई टर्न इंडिकेटर उसमें नहीं है। ऑर्डिनरी से रेन से, अ, वाइपर्स भी जो है वो देखने को मिल जा रहे हैं। कोई रूफ रेल नहीं, बॉडी कलर्ड हैंडल्स हैं, शार्क फिन एंटीना आपको देखने को मिल जाएगा, but no sunroof. At the same time guys बड़ी सी विंडो जो है यहाँ पे वो देखने को मिल जाएगी। और अगर हम बात करें यहाँ पर तो ये है इसका कुछ पीछे से कुछ इस तरह का profile. Once again no disc at the rear wheel. यहाँ पर हाई माउंटेड स्टॉप लैंप जो है वो भी हमें देखने को मिल जाता है, बट स्पॉइलर के ऊपर ही कोई वॉशर वाइपर कुछ नहीं है इसमें। बात करें अगर इसकी टेल लाइट की, वो एलईडी में देखने को मिल रही है जो कनेक्टेड नहीं है। मुझे लग रहा है कि ये रिफ्लेक्टर है। दोनों साइड में सिर्फ आपको एलईडी में आपको ये टेल लाइट जो है देखने को मिल जाएंगी, यहाँ पर आप देख सकते हो। Hyundai का लोगो वहां पर है। क्रेटा की बैजिंग यहां पर आपको देखने को मिल जा रही है। पार्किंग, रेयर पार्किंग सेंसर्स चार दिए गए हैं आपको, जो BASE MODEL से ही अवेलेबल करा दिए गए हैं। और यहाँ पर स्टॉप लैंप भी देखने को मिल जाता है। फ्यूल लिड आपकी यहाँ पर है, आप देख ही सकते हो।
ये अब मैं खाली यही सोच रहा हूं कि इसमें कोई, हाँ देखो कोई पार्शियल ट्रे नहीं है, बट बड़ा सा बूट जो है जो पुरानी वाली क्रेटा में भी जो था वो आप यहाँ पर देखने को आपको मिल जाता है। सिक्सटी फोर्टी की स्प्लिट जो है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जा रही है गाइस। वंस अगेन चाबी मेरे पास है नहीं, तो ये क्विक एक फर्स्ट लुक बोल सकते हो क्रेटा का जो आपको मैं दिखा रहा हूँ। थम्स अप तो चाहिए भैया, लाइक तो चाहिए इसके लिए मुझे आपसे हंड्रेड परसेंट बहुत प्यार दिखाओ, बहुत सारा सपोर्ट चाहिए इस वीडियो पर। चलो और क्या है यहाँ पर आपकी फैब्रिक में अपहोल्स्ट्री मुझे देखने को मिल जा रही है। मोर और लेस देखो अंदर से जो leg room and all that है वो सेम होने वाला है। और मुझे एक सेंटर आर्मरेस्ट जो है वो भी दिखाई दे दे रही है। कप होल्डर्स भी I am sure होने ही वाले हैं। एसी वेंट भी दिखाई दे दी और शायद एक टाइप सी का मेरे को वहां पर मोस्ट प्रॉब्ली एक सॉकेट भी देखने को मिल जा रहा है। सॉरी गाइस, वीडियो की क्वालिटी कैसी है पता नहीं, लाइक जरूर मिलना चाहिए मेरे को। I am sure manually adjustable, height adjustable होगा, बट ये स्टीयरिंग जो है वो पुरानी वाली क्रेटा वाला ही है। यहां पर अगर हम ध्यान दें गाइस तो अब हमें सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से छह एयरबैग स्टैंडर्ड शायद बेस मॉडल से मिल जाने वाले हैं। यहाँ पर ओआरवीएम के कंट्रोल्स जो है वो देखने को मिल जाएंगे आपको। पता नहीं कितने क्लियरली वीडियो आ रहा है guys, but all four power windows जो है वो भी देखने को मिल जाएंगे। ये रहा आपका एसी का कंट्रोल, बट ये I am sure, अच्छा ये मैनुअल सिक्स स्पीड है, इसका ये पेट्रोल ही होने वाला है। और यहाँ पर शायद आठ इंच का आपको टच स्क्रीन और प्लस ये एमआईडी भी जो है वो सेमी डिजिटल जो है वो देखने को मिल जाएगी। बेज एंड ब्लैक में आपको जो है इसका इंटीरियर जो है उसकी फिनिश जो हम देख ही पा रहे हैं यहाँ पे गाइस। बाहर से मैं जितना आपको दिखा पा रहा हूं वो दिखा पा रहा हूं। I am not sure और कितनी सारी वीडियोस आपको मिलेंगी, बट इस वीडियो के लिए मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं, I need likes, request, I need likes and comments for this one. So और क्या प्लास्टिक में देखो यहाँ ORVM manually adjustable, IRVM sorry manual adjustable है। और अपने जो डोर पॉकेट्स में चारों के चारों बॉटल जो है वो देखने को मिल ही जाएंगे। I am sure soft touch का यहाँ पर ज्यादा यूज नहीं हुआ होगा, I am pretty sure of that, but adjustable headrest सारे पैसेंजर्स के लिए मैं देख सक रहा हूं। Seat comfort and all I am pretty sure will be similar to Creta and और क्या, बट यार it's looking good, the facelift is looking good, definitely different from its predecessor hundred percent. आप बताओ आपको कैसी लग रही है, कमेंट सेक्शन में भर दो कमेंट और प्यार अपने प्यार से लाइक दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो गाइस। और मैं मिलूंगा आपसे बहुत जल्द अपनी नेक्स्ट वीडियो पे, होपफुली क्रेटा का ही जब ऑफिशियल लॉन्च होगा पंद्रह तारीख को, उसी को लेकर आएंगे आपके लिए। बट उसके पहले ये टीजर कैसा लगा ये तो बताना कमेंट सेक्शन में बनता ही है। So I am gonna see you very soon, take care, God bless, I love you guys.